हेलो दोस्तों, welcome to back my YouTube channel. दोस्तों इस नए video में फिर से आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं दिल से आपको सॉरी बोलना चाहता हूं कि मैं आपके लिए video नहीं बना पा रहा हूं। मेरा जो पर्सनल प्रॉब्लम के चलते मैं आपके लिए video नहीं बना पा रहा हूं, इसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं सॉरी बोलना चाहता हूं। तो दोस्तों आज से मैं आपके लिए रेगुलर video लाने के लिए कोशिश करूँगा। तो दोस्तों मेरे को माफ़ कर देना कि आपके लिए मैं रेगुलर video नहीं बना पा रहा हूँ। तो दोस्तों आज इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ जो ytstudio में जो एक अपडेट आया है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो दोस्तों वो कौन सा अपडेट है इस video में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों video को एंड तक जरूर देखना। तो दोस्तों video पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग video देखने के लिए हमारे चैनल यानी कि technical Sanjeeb को जरूर सब्सक्राइब कर देना।
तो दोस्तों अभी तक आपने INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किया है तो INSTAGRAM पर भी फॉलो कर लीजिए। यूजर आईडी नेम है technical Sanjeeb zero nine two, link description में है, जाके जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको ytstudio के अंदर मैं ले चलता हूं और वहां पर आपको बताता हूं कि कौन सा अपडेट आया है जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। जो अभी आपको सब कुछ एक ही जगह आपको मिल जाता है, टाइटल से लेकर के आपको टैग तक आपको सब कुछ एक ही जगह आपको मिल जाएगा। आप वहां से डायरेक्ट एडिट कर सकते हैं, वहां से आप डायरेक्ट अपलोड भी कर सकते हैं, पब्लिश भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वो कौन सा अपडेट है इस video में आपको बताऊंगा, तो video को एंड तक जरूर देखना।
तो चलिए दोस्तों मैं ले चलता हूं आपको ytstudio application में और वहां पर आपको बताता हूं कि पहले कैसे इंटरफेस देखने को मिलता था। तो ये रहा मेरा YT application. तो चलिए इसको मैं ओपन कर देता हूं। तो दोस्तों ओपन करने के बाद में आपको ऐसे इंटरफेस देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों
तो जो video है नीचे आप देख सकते हैं व्यू मोर, इसके ऊपर में सिंपली आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों एक video ओपन हो जाएगा। तो ऊपर में आप देख सकते हैं पेंसिल का आइकन है, इसके ऊपर में सिंपली आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर में बेसिक इन्फॉर्मेशन, उसके बाद में एडवांस सेटिंग। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं बेसिक इन्फॉर्मेशन में जाएंगे तो आपको ऊपर में टाइटल, उसके बाद में डिस्क्रिप्शन, उसके बाद में आपको यहाँ पब्लिक करने के लिए, उसके बाद में दोस्तों not made for kid इसको आप मिल जाएगा यहाँ पर। उसके बाद में आपको जो प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद में नीचे आपको टैग डालने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद में दोस्तों आप एडवांस सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको कैटेगरी आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद में लाइसेंस, उसके बाद में Comment, उसके बाद में अब user can view rating for this video, ये आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको ऊपर में दो सेटिंग आपको मिलता है, basic information and advance setting. तो चलिए दोस्तों आपको मैं बताता हूँ जो नया अपडेट आने के बाद में आपको कैसे इंटरफेस देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों ytstudio जो अपडेट आने के बाद में कैसे इंटरफेस देखने को मिलता है आपको दिखा देता हूँ। तो ये रहा मेरा ytstudio application. तो फिर से मैं इसको ओपन कर देता हूँ। तो दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं व्यू मोर, इसके ऊपर में सिंपली आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पेंसिल का आइकन है, इसके ऊपर में सिंपली क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में दोस्तों आप नीचे आप देख सकते हैं टाइटल, डिस्क्रिप्शन, उसके बाद में पब्लिक करने के लिए, उसके बाद में not made for kid. तो दोस्तों ऊपर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर शो नहीं हो रहा है जो basic information and advance setting, यहाँ पर आपको शो नहीं हो रहा है। तो ये नया अपडेट आने के बाद में ये आपको शो नहीं होगा ऊपर में बेसिक इन्फॉर्मेशन, उसके बाद में एडवांस सेटिंग ये आपको शो नहीं होगा। तो उसके लिए दोस्तों आप नीचे जब यहाँ पर तो आपको टाइटल, डिस्क्रिप्शन, उसके बाद में पब्लिश करने के लिए, उसके बाद में not made for kid ये तक मिल जाएगा आपको। उसके बाद में प्लेलिस्ट, तो आपको यहाँ पर टैग डालने के लिए आपको ऑप्शन नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों आप नीचे आप देख सकते हैं मोर ऑप्शन, इसके ऊपर में सिंपली आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना जो टैग है उसको यहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं पीपल एंड ब्लॉग्स, यानी कि अपना कैटेगरी जो है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ये आपको पहले से मिलता है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं जो व्यू लाइक एंड डिसलाइक, अगर इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो आपका जो video है उसमें आपका जो जितने भी लाइक करेंगे डिसलाइक करेंगे वो दूसरों को भी शो हो जाएगा, दूसरा भी आपका जो डिसलाइक लाइक उसको देख सकते हैं। तो ये सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों ये अपडेट आने के बाद में आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है जो पहले आपको नहीं देखने को मिलता था।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये video आपको पसंद आया और ये अपडेट आपको कैसा लगा दोस्तों Comment सेक्शन में ज़रूर बताइए, ताकि दोस्तों आगे भी इस टॉपिक पर मैं video बना सकूं। तो दोस्तों video कैसा लगा Comment सेक्शन में ज़रूर बताइए और video पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग video देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल यानी कि technical Sanjeeb को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों अगले video में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।